हमस्कार साथियो मैं राजवर्दिन चुहाने को फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल तो शुरुत करते हैं आज की सेसं की लेकिन सेसं की शुरुवाद करने से पहले आपसे कहना चाहूँँ कि यदि अभी तक आपने चानल को सबस्कार ने किया है लिखा हुआ है भारतिये नौसेना के दोरा आयोजित जापान भारत समुत्री अभ्याज 2023 इसे जीमेक्स 2023 की नाम से जाना गया ठीक है क्या नाम है उसका जीमेक्स 2030 का कौन सा संस्क्रण ये कौन सा संस्क्रण था जो की बंगाल की खाड़ी में संपन हुआ कई सारे कोश्चन से बनते हैं पूछाएगा कि बंगाल और बंगाल की खाड़ी में कौन सा जो भी आयोजिन हुआ है तो वह जीमेक्स हुआ है किस-किस देश के भीचुआ है भारत और जापान के भीचुआ है कि हम बात करते हैं तो करम के स्थान पर यह सात्वे नंबर था य कि देखते हैं इसके बारे में कि भारती नोसेना के दोरा आयोजित जापान भारे समुत्रिय प्यास 2023 से जीमेक्स 2023 का नाम दिया गया का सात्वा सिस्टन बंगाल की खाड़ी में हुआ और यह जो केते हैं कि यह जो अभियान था या कहें कि यह जो सिस्टन था यह पूर्व सेल्फ डिफेंस कोस जे एम एच्टी अफ के जहाज समिदारे ने थे दिवसी अभियास में भाग लिया हैं ठीक है दोनों पक्ष समुद्रिद के सभी तीन इस्तरों यानि की सतय पर उप सतय पर और हवा में उन्नित इस्तर के अभियास में सामिर हुए हैं भारत और जापन का क्या है एक सामुहिक नौ सेनिक्स युद्दा अभियास है जिसमें यह चारों देशन की सट्रज अमिर्का ऑस्ट्रेलिया जापन और भारत एक साथ भाग लेते हैं नौ सेना को ज्यादे एडवांस करने के लिए कि नौ सेना को जो नवीन तकनीकी है उनका अधर्म जान है जो कि वायू सेना के लिए किया एता है और एक सेन अभियास है जो धर्म सवर्चक के नाम से जाना है यह भी जापान और भारत के बीच होने वाला कैसा एक सान अभियास है यह सात्मा सिर्श करता बंगाल की खाड़ी में हुआ दो हजार तेश में वा ठीक है उच्छा जाए मालावार में चार देस आते हैं भारत अमेरिका और जापान यह आप अगला देखते हैं तो सिनुमेट्रिय अभियान यह भी भारत जापान के बीच है लेकिन वायू सेना के लिए है जबकि धर्म सवर्चक जो सेना हैं उनके बीच में भारता जापान के बीच आयोजित किया आता है ठीक है चलिए अगली स्लाइड की और पढ़ते हैं अगली स्लाइड लिखा हुआ है कि हाली में भारत में किस देश के साथ रुपए में रुपए में दुई भी प्रक्षी है व्यापार से रुकिया है बहुत ही थाम दिया गया है तो कही न कहीं ये रुपए के लिए एक महता या कहें कि रुपए की जो पावर इसमें करता है तो कहीं न कहीं ये एक महतापूर समझाता है और किसके साथ हुआ है ये बांगलादेश के साथ हुआ है यानि कि बांगलादेश के साथ भी अब हम अपना जो व्यापार है उस व्यापार को किस में करेंगे और रुपाई में करेंगे ठीके बंगलदेस के साथ ही बंगलदेस 19 में सराष्ट हो गया है जो भारत के साथ क्या है और रुपाई में व्यापार करेंगा इससे पहले अठारे देशों के बेंग ठीके अठारे देशों के साथ क् बांगलादेश भारत के साथ रुपए में व्यापार करने वाला उन्नीसमा देश बन गया है यदि हम बांगलादेश की बात करते हैं तो दक्षण एसिया में भारत का सबसे बड़ा भागीदार कौन है बांगलादेश है दक्षण एसिया की बात हो रिव्या दक्षण एसिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साज़ेदार कौन है बंगलादेश है जब कि अधिया में बात करते हैं भारत के संदर में बात करते हैं तो भारत एस्या में बंगलादेश का दूसरा सबसे बड़ा व्यापार केते हैं भागीदर है निकि इंडिया का जो अगर बंगल बांगल्देश भारत के साथ नमबर एक स्थान पर है व्यापार होगाु अब आते होती है कि यह रुपया किस किस मतलब किस किस कूल रहा इसके पया जो आधान प्रदान होगा तो बंगल하대स की ऑर से भारत के साथ विपोर व já कैंदेश इसके Eastern Bank और Sonali Bank Limited के दोरा यानि बंगलदेश के दो बैंक है Eastern Bank Limited और Sonali Bank Limited ये और भारत के दो बैंक है ICCI Bank और भारते State Bank ये दोनों बैंक जो है आपस में रुपए का जो है आधन परदान करेंगे तो भारत की ओर से ये परचारन भारते State Bank और ICICI Bank के दोरा किया जाएगा बहुत ही इंपोर्टेंट कि बंगलदेश के साथ जो रुपए का व्यापार होगा वो किन-किन बैंकों के मात्यम से होगा यह हम भारत की दर्फ से बात करते हैं तो State Bank और ICICI Bank है जो कि दिए हम बंगलदेश की बात करते हैं तो बंगलदेश करेंगे चलिए अगली स्लाइट क्यों पढ़ते हैं अगली स्लाइट क्या है जीव विग्यान ओलम्पियाट ने भारत पदक तालिका में सीर्स पर रहा और इसमें 400 पदक हसिल किये हैं तो बात करते हैं तो भारत अभी तक इसमें इस बार को छोड़कर अभी तक कि यतने अगले शुद्ध ने भारत अभी तक तर्फ पर नहीं पहुचा था लेकिन अब की बारें की चौटिसमें इस ओलम्पियाट ने भारत शीर्स पर पहुचा है और यह आयोजन सहिक्त अरभ अमीरात में किया गया ठीक है यह आईजन कहां पर हुआ सहिक्त अरभ अमीरात के आ करके साथ संघापूर पी इसमें रहा है तो लिखा हुआ है भारत कर लावा संहा धर गया उए इमान ऑःसन था जिसमें 4-100 प्रदक प्रधान किये गए इसमें चार भारत को चारे जूह इंग इसमें रहा है शेर्सीमुझ रहा है बहुत ही हुचे महतर्पूर नशनल आपका इंटरनेशनल बायोजी ओलम्पियाड़ उसमें सीर्स पर कौन रहा है इसमें सीर्स पर रहा है भारत और भारत की ओर से यह चार पतक हासिल किये गए है ठीक है बैंगलरू से करनाटक बैंगलरू करनाटक से धो आडवानी की दौरा कोटा राजस्तान से इसान पेटने बहुत ही inp origin' फीफा का यह एए फीफा एक वैसिट में है जुकि अंतराष्टिय फुटवाल जो संग jest और इसके अध्यक्ष घ्यानी इन व्यानि इस फीफा को थो है जिमाबे पर लगे हुए प्रतिबंदों को हटा लिया गया है याने कि Olympic के जो inception 수le टूर्णामेंट में भाग दोने से प्रतिबंद हटा दिया है, Gym Bambay से प्रतिबंद अठाया गया है. ठीके, Gym Bambay Football Association के, जो है इसको प्रतिबंद FIFA के तरह लगाए गये थे, इन प्रतिबंदों को FIFA के तरह आप आप हटा लिया गया हौए और Gym Bambay ले सकेगा हाली मं wonder है दो रूश आर्यूक्रेयन के हो रहा है। रूस यूक्रेयन परमारी पर रहा है। ज्पी यूक्रेयन नटो से रहा है। biscριतिència टो नटो ज़़ारा इसमेदन शजयानि यूक्रेयन के लिए बहुत सारी सहता सब्सक्राइब कि जा रही है तो इसी क्रम में बेटेन के दार है रूसों के यूक्रेण के लिए क्या है जो है उपकरण है सेन उपकरण है उनके लिए एक राहत सहायता अभियान हुए या कहें कि राहत पैकेज की गोश्टाउं की गई है और यह 64.7 मिलियन डॉलर का होगा ठीक है तो अगर पुझाया किस देश ने 64.7 सेन बिलियन डॉलर का एक सहायता या कहें कि जो आपका पैकेज है वो यूपरिएं को दिया है तो यह बिटेन ने दिया है और इसबेंकोपर करते हैं तो यूपरयं कीराजदान हेया की राश्ठपती एं मोलदी मेर जहत की ठीक है पर्दान मंत्री है देन और मुद्रा है रिवन्या ठीक है और इसके दोरा जो क्या है यूके चैलेंजर जो टू टैंक है उनसे और सबतर से आधिक लडाकू और लाजिस्टिक वान और हजारो राहूट गोला वारूत भी क्या है यूक्रेन को बिटेंज से प्राप्त होंगे जैसे कि युद्ध में व हो चुका है और जो नाटो से नाटो देश है वह क्या है यूक्रेन की साहिता कर रहा है जब कि रूस अकेले दम पर क्या है इसे को लड़ रहा है अग्ली स्लाइड एलन टी लार्सन एंटोब्रो कंपनी है यह एक कहते हैं कि भारत की प्रतश्चुत कंपनियों में एक है इस भारतिय बहुराष्टिय समू कंपनी ने रक्षा छेत्र में दोनों देशों के बीच साज़दारी को और मत्बूत करने के लिए अमेरिकी नोसेना के साथ मास्टर सिप्याड समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं तो लॉर्सन एंटोब्रो एलन टी कि दोरह क्या है इस समझोते पर हस्ताक्षर किये गए हैं और यह अगर हम बात करते हैं इससे पहले भी यूस यूस एनस सालवोर जाज को यात्रा मरमत के लिए कटू पुली से प्याइड में प्राप्त किया गया था और यात्रा मरमत के लिए से प्याइड में आने वाला है तीसरा जाहस था इससे पहल उनली से प्यार चेनने के पास धक्षनी रक्षा गलियारे में एक प्रमुक नोड शैनी सिलिफ्ट कमांड जहाजों किया अत्ता मरमत का कारी करने का एक मेहत्पूर्ण पत्न है वहाँ पर जू क्या है इसकी कहें कि यह कारी कर रहा है तो लार्सन अन्टब्रो कदरा जो अमेर कि नोशेना के तीन जहाजों को जो है मरमत सब्सक्राइब करके पूरा किया गया है अगली स्लाइड क्यों बढ़ते हैं लिखा हुआ है कि हाली में आर्बी आइए ने अपरयाप्त पूंजी के कारण दो बैंकों के लाइसेंसों को रद्द कर दिया है बहुत ही इंपोर्ट है चेह कि जो उनकी जमाराची है कि उस पर वह कहीं पर भी ब्याज दोनाकी सतिती में नहीं को ग्रहाकों का या जो जमा करता है उनकी धन स्वरुक्षित नहीं है इस दृष्टी को देखते हुए रभी आई ने जो करनाटक की एक सहकारी tomb को करनाटक और और सिरी हरी हरेस्वर सहकारी बैंक Y17 का लाइसेंस रद्ध कर दिया है. ठीके वो दो दो बैंक के कौन सी है? सिरी सारदा मैले सहकारी बैंक टंकुर करना टक और हरी हरेस्वर सहकारी बैंक Y17 का जो लाइसेंस है वो रद्ध कर दिया है. अब जब यह लाइसेंस रद्ध कर दि आपने पास जमा करेंगी और नहीं किसी को पैसा है भुगतान करेंगी कि एधर डि इसी बात करते हैं डि इसी ने अपनी जमाराशी की जो पांस लाख रुपए तक की रासी है वो जम पीधार यानि कि इसमें जो लोग हैं उनमें लगबल लगबल सभी के क्योंकि पहले वाले में 97.82 और दूसरी वाली में जो है 99.96 परसेंट के जो उनके कहते हैं कि जमा करता है उनकी पूरी रासी उनके लिए प्रदान की जाएजी क्योंकि जो भी रासी है वो अर्वियाई के कवर्न में आके सामित चेतर में आचुकी है अगली स्री लंका ने स्री लंका की जो इंडोनेशिया के साथ तरजी व्यापार को जो है समझते को प्रस्ताव को मंजूरी दिये तो स्री लंका वित्तिय रूप से दिवालिया घोसे तो चुका था उसकी वित्तिय स्थिति बहुत यादा खराब थी तो अपनी वित्तिय स् समझते हैं कि प्रस्ताव को मन जूरी दी है ज़िए हम बात करते हैं तो जो स्री रंका है उसके राष्ट पती है उनका नाम है रानेल विक्रम सिंगे रानल विक्रम सिंगे के माग देश्व में सी रंका थाइलेंड चीन और सिंगापूर सी रंका थाइलेंड चीन और सिंगापूर के साथ समझोते के कुछ हिस्सों साथ कई समझोतों पर बाच्ची तेजी के साथ कर रहा है इसके साथ राणल विक्त्रम सेंगे निर्यात आयत वेपार को बढ़ावा देने के लिए कई देशों के साथ सम्झाते का प्रस्ताव रखा है जबकि इंडोनेसिया के साथ एक तरजी वेपार के प्रस्ताव को जुए है दोनों देशों किदर आपस में मन्यूरी प्रदान कर दी गई है ठीके और इसके लिए दक्षिपूर्वेशार रास्ते आज्यान के जो महा सचिम है जिनका नाम है काओ किम होन बहुत important question कि जो आसियान के समय महा सचिम है कौन है काओ किम होन इन्होंने क्या इसकी परसंद सा किये जैसे कि इस लंका की जो विटिये सित्धी है कहे कि जो उनकी आरतिक इस्तति है उसमें सुधार हो सके और इसके लिए असे अंकी पसंद्सा भी की गई है चलिए अग्ली स्राइट पढ़ते हैं अग्ली स्राइट क्या है लेकिन चीन ने ये काम जो है SpaceX एक की प्राइवेट कंपणी है जिसने रावा किया था कि वह अपना जो विमान है वह मीथेन इदन से जो है वह उन्तिक्स में बेज़ेगा क्योंकि मीथेन इदन अन इदनों की तुल्ला में जादे इसकी पावर है जादे समय तक चलता है तो चाइन ने ऐसा काम पहले कर लिया है चाइन आप SpaceX में मीथेन से चलने वाले अपने रॉकेट भेजने में सक्ष्यम है और इस परकार ऐसा करने वाला दुनिया का पहला दे देश है जो कि अंतरिक्षमी ऑग किसने अपने मीथेन से चलने बिमानों को भेजेगा डिके एलन मस्क की कंपनी है SpaceX इस SpaceX को पछाड़कर चीन अंतरिक्षमी नए मीथेन संचलने वाहक रॉकेट का सफलता पूरवक लांच करने वाला पहला देश बन गया है इसकी कंपनी है एरस्पेस कमपरी लेंड स्पेस के UK2 थीके लेंड स्पेस के UK2 ने ये कारणाव आसिल किया है और इसने गोविक के रिखिस्तान में जियाव कॉन सेटिलाइट लाँज से उडान बरी और अपने इस उडान को पूरा किया है ठीक है पिछले साल 24 संबर के बाद असफल प्रक्षान के बाद जुके टू वाग राकेट का या दूसरा उडान में संता जिसमें यह कामया हुआ यह हम बात करते हैं तो अफ्टरल ऑक्सीजन मीथिन राकेट प्रोदर की द स्लाइड के लिए भारत में फिंटेक स्टाट अप के लिए नया तुरुत कारिक्रम लांच किया गया है ठीक है फिंटेक स्टाट अप के लिए एक नया तुरुत कारिक्रम लांच किया गया है और इस कारिक्रम के लिए ठीक है किसके साथ साज़ेदारी हुई है इसके साथ पे यू के साथ साजिदारी हुई है ठीक है किस डिजिटल भुगतान एग्रिगेटर ने शुरुवाती चलण के भारती स्टाट अप के लिए एक फिंतेक एक्सलेटर प्रोग्राँ इन्फिनिटी लॉंच करने के लिए अमेज़न बेब सर्विस और चिराटे बिन्चर्स के साथ साजिदारी की तो यू नामक एक जो क्या कहते हैं आपका वीप सर्विस यह कहें कि एक यह प्रोग्राम है या कहें कि एक स्टार्ट अप है उसने इसके लिए साज़ेदारी की है इसके लाब आधियम बात करते हैं तो यह क्या है कि इसके बारे में पढ़ने कि डिजिटल भुक्तान अग्रिकेटर पे यू ने शुरुवाती चलन के भारती स्टार्ट अप के लिए एक प्रिंटेट प्रोग्राम इंफिनिटी लॉंच करने के लिए अमेजन वेब सर्विस और फ्वस और चराटे वेंचर के साथ साज़ेदारी की है यह 45 दिनों का कारिकरम होने जा रहा है जिसमें शुरुवाती चलन के फिंटेक इस्टार्ट अप को एक साथ लाने और उन प्रकार भारत में फिंटेक इसटार्ट अप के लिए के दा रहा जुए इस काम को किया गया है यह एक प्रोग्राम है, ठीके, और इंफिनिटी लॉँन्च प्रोग्राम है, जिसको दो अमेजन वेब सर्विस और चिराटे वेंचरर के साथ कर्यूज है, तो यह थे आज की कुछ हमारी स्लाइड्स यदि आपको हमारी स्लाइड पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्याद शेर करें यदि आते को सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में आपने सुझाव भी दे सकते हैं निश्यत ही हमारी टीम के दोरावस पर काम किया जाएगा आज की दिए फिलार इतना ही दन्यवाद